इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Fungeezole 200 मिलीग्राम कैप्सूल एंटीफंगल नामक दवाओं के समूह के अंतर्गत आता है। यह कवक के विकास को रोककर काम करता है और इसका उपयोग मुंह, गले, योनि और शरीर के अन्य हिस्सों में नाखूनों और पैर के नाखूनों सहित संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। यह कवक कोशिका झिल्ली को नष्ट करके कवक को मारता है। Fungeezole 200 मिलीग्राम कैप्सूल को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लिया जाना चाहिए। इसे पूरा निगल लिया जाना चाहिए और भोजन के साथ लिया जा सकता है। सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इस दवा को समान अंतराल पर लें और जब तक आपका नुस्खा समाप्त न हो जाए तब तक इसका उपयोग जारी रखें, भले ही आपके लक्षण कुछ दिनों के बाद गायब हो जाएं। यदि आप उपचार को बहुत जल्दी रोक देते हैं तो संक्रमण वापस आ सकता है और यदि आप खुराक लेना भूल जाते हैं तो आप संक्रमण के अपने जोखिम को बढ़ा सकते हैं जो आगे के उपचार के लिए प्रतिरोधी हैं। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या संक्रमण ठीक नहीं होता है या यदि यह खराब हो जाता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में मतली, सामान्य सर्दी, खांसी, धुंधली दृष्टि और मासिक धर्म की समस्या शामिल हैं। आप अपने डॉक्टर से इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीकों के बारे में पूछ सकते हैं। यदि आपको एलर्जी की प्रतिक्रिया के संकेत हैं, जैसे गंभीर त्वचा लाल चकत्ते, झुनझुनी, सांस लेने में कठिनाई, आपके चेहरे, होंठ, जीभ या गले में सूजन है, तो आपातकालीन चिकित्सा सहायता प्राप्त करें। यदि आप गर्भवती हैं या गर्भवती हो सकती हैं, तो इसे तब तक न लें जब तक कि आपके डॉक्टर ने आपको ऐसा करने के लिए न कहा हो। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक से बात करें यदि आपको कभी दिल की विफलता, कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली यानी कि एच I V AIDS सहित गुर्दे की समस्याएं या यकृत की समस्याएं जैसे पीली त्वचा यानी कि पीलिया हो। यह दवा आपके लिए उपयुक्त नहीं हो सकती है। यदि आपका उपचार एक महीने से अधिक का है तो आपका डॉक्टर आपके रक्त की जांच करके आपके लीवर की जांच कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।